Hello everyone and good morning आप सभी को। और हम लोग आज फिर से नेक्स्ट पार्ट हम लोग लाए हैं, जिससे हम लोग आज नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे, जिसमें हम लोगों ने क्या है कि Word Power से रिलेटेड हम लोग जो मीनिंग्स याद कर रहे हैं डेली दस, उसी का ये पार्ट है, ठीक है, जिसमें हम लोग क्लॉथ्स एंड ड्रेसेस से रिलेटेड हम लोग वर्ड मीनिंग्स याद कर रहे हैं। तो चलिए आइए हम लोग देखते हैं इसमें दस कौन कौन से हैं। जैसे आप देख पा रही है दस आपके फिर से आ जाएँ, जिसमें हम लोग देखेंगे इसकी स्पेलिंग, इसका प्रोनाउंस, इसका मीन्स, और इससे पहचानेंगे भाई कैसे हम जानेंगे और इसकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाएंगे, थोड़ा इसकी समझ बढ़ाए बढ़ाएंगे कि कैसे कैसे होता है और कैसे हम इसको पहचानेंगे या कैसे इसको लॉन्ग टर्म तक हम इसको याद कर सकेंगे, ठीक है, बिल्कुल। तो आइए, जैसे आप आपका दिया है पहला नंबर आपका दिया गया है जर्सी। जर्सी आप लोग देखे होंगे कि जैसे खिलाड़ी वगैरह लोग क्या करते हैं कि एक उनकी जर्सी होती है, आप खिलाड़ी के देखे होंगे तो उसमें एक जर्सी पहने होते हैं ब्लू कलर की या रेड कलर की, कैसे भी हो, ठीक है, या येलो कलर की, हर खिलाड़ी की हर टीम की अलग अलग अपनी अपनी एक जर्सी होती है, ठीक है। जैसे आप लोग देखे होंगे कि एक स्कूल में भी एक जर्सी लगा करती, किसी किसी स्कूल में एक ड्रेस होती है जर्सी टाइप का, पीली पीली या कैसे भी इसी तरह पहनी होती, जैसे मैं जर्सी उसमें कई डिजाइन बने होते हैं या फिर कई पार्ट से मिलकर बनी होती है, पतला बहुत ही हल्का कपड़ा होता है जर्सी, ठीक है, बिल्कुल बहुत ही पतली, ठीक है। तो ये आपका एक जर्सी हो गया। तो ये जर्सी आप कुछ इस तरह प्रकार याद कर रहे होंगे, ठीक है। अगला हम बात करें अगर सेकंड नंबर की, किसकी, सेकंड नंबर की, जैकोनेट दिया गया है, नैन सुख। ये एक बेसिकली एक ये होता है जो आप देखे होंगे कि नैन सुख यानी चश्मा जो आता है उसके अंदर एक पतला सा कपड़ा रखा जाता है जो कि बहुत ही सॉफ्ट होता है, ठीक है, उसी कपड़े को कहा जाता है नैन सुख। ये वही चीज़ इसमें मैंने सर्च किया इसको, तो यही चीज़ उसमें फाइंड आउट हुई है कि जो चश्मे के अंदर एक कपड़ा रखा जाता है छोटा सा, चश्मे को लपेटने के, चश्मे को पोंछने के लिए एकदम सॉफ्ट होता है, वो जैकोनेट या फिर उसी प्रकार के कई सारे कपड़े भी होते हैं, ठीक है। तो ये जैकोनेट आपका होगा। इसकी स्पेलिंग की बात करें तो देखिए इसमें क्या लिखा है, J A C O N E T, jaconet. Jaconet मतलब नैनसुख, ठीक है, क्लियर है। अगला देखिए आपका थर्ड नंबर दिया है जंपर। जंपर क्या होता है, जैसे जंपर ऊन से बनी आस्तीन वाली पोशाक जिसे ऊपरी भाग पर पहनते हैं, ऊन से बनी, एकदम ऊन से बनी होती है, एकदम सॉफ्ट होती है और ज़्यादा इसकी बड़ी साइज नहीं होती है, छोटी साइज होती है, आस्तीन वाली पोशाक जिसे ऊपरी भाग पर पहनते हैं। उसको आप देखेंगे बहुत से लोग ऐसे केवल इतने से होता है और वो यहाँ तक ऐसे डिजाइन में पहना होता है, केवल ऊपरी भाग पे लपेटा होता है, कहीं वो मतलब बंधा भी नहीं होता, सी, सीधा ऊपरी भाग पे एक बहुत ही सॉफ्ट होता है, बहुत अच्छा भी लगता है, कपड़ों के ऊपर उसको पहन सकते हैं आराम से, ठीक है। तो आस्तीन वाले, उसमें आस, आस्तीन उसमें लगा होता है, कई दो तीन लेयर की होती है, ऊन से बने होते हैं, बहुत सॉफ्ट पोशाक जैसे ऊपरी भाग पर पहनते हैं, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। तो जंप यानी ऊपर कूदना, यानी जंप यानी ऊपर, ऊपर की ओर ही ये कपड़े के ऊपर ही पहना जाता है, ठीक है, सबसे ऊपर। निक्कर, निक्कर यानी आपने अभी उस दिन देखा था half, half pant, half pant में भी क्या हुआ था, निक्कर यानी कि वो बॉयज का था, जो कि हाफ पैंट होता है, घुटने के ऊपर पहना जाता है। ये निक्कर होता है जो कि गर्ल्स का होता है, ये भी घुटने के ऊपर छोटी सी साइज का एक पैंट होता है जिसे पहना जाता है, ठीक है, बिल्कुल। या फिर निक्कर और बहुत मतलब कई साइज की आती है, कुछ बड़ी आती है घुटने से ऊपर, कुछ और छोटी, मतलब ऐसे होता है। या फिर लाइकली कुछ और अंडरवियर जैसे भी ये होती है, निक्कर की साइज होती है, ठीक है, बिल्कुल। अगला हमारा बात, इसकी निक्कर की स्पेलिंग अगर देखें तो क्या होगा, K N I C K E R S, ठीक है, निक्कर, निक्कर मतलब होता है निक्कर, आप समझ सकते हो, ठीक है। या फिर आप यहाँ पर ये समझ सकते हो गर्ल्स की यानी कि हाफ पैंट या हाफ आपका साइज का कोई भी पैंट हो, ठीक है। अगला है आपका फाइव नंबर लेस। लेस मतलब होता है लेस या फीता। फीता तो आप जानते हैं, फीता एक रस्सी होती है, रस्सी नुमा एक लंबा सा एक हमारा कपड़ा होता है, ठीक है, फीता। तो ये लेस आपका हो जाएगा L A C E lace, ठीक है। या फिर आप जूते में देखिए तो आपका जो जूते का बद्दी होती है जिसको हम बांधते हैं ऐसे टाइट करते हैं, वो भी आपका क्या होता है लेसी, उसको भी बोला जाता है लेस, ठीक है, बिल्कुल, वो भी एक फीता जैसा ही होता है, बिल्कुल। अगर हम सिक्स नंबर की बात करें तो क्या दिया गया है आपका, यहाँ पे गलत लिखा, लिलिंग है ये आपका, L I N I N G होना चाहिए, बट यहाँ पे यम है आपका, ये साइलेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको क्या पढ़ेंगे, लाइनिंग, लाइनिंग, ठीक है, लाइनिंग, क्लियर है, यस। तो L I N I N M G है, ठीक है। लाइनिंग मतलब होता है अस्तर। अस्तर आप लोग जानते हैं कि ये क्या होता है कि ये आ, एक होता है कपड़ा होता है पतला सा, जो कि यानी कि ट्रांसपेरेंसी जो यानी कि पारदर्शिता होती है उसको यानी कि ये ढकने का काम करता है। जैसे ये अस्तर का यूज ज़्यादातर साड़ियों के फॉल बनाते समय भी अस्तर नीचे लगाया जाता है, और ये ब्लाउज वगैरह होते हैं उनमें भी अस्तर ये यूज किया जाता है। अस्तर यानी एक पतला सा कपड़ा होता है बेसिकली, जो कि मेन ये अंदर साइड होता है, ये बाहरी नहीं होता है, अंदर साइड कपड़े के लगाया करके उसको सिला जाता है अस्तर, ठीक है, बिल्कुल। अगला हम देखते हैं आपका लिलिन दिया गया है, मलमल। मलमल आपका कुछ भी हो जाता है, यानी कि मलमल टाइप का जो हैंकी भी हो सकती है, कपड़ा भी हो सकता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो, यानी कि आपका एकदम गुलगुल हो, यानी कि उसमें एकदम रेसे रेसे हो, यानी कि वो कपड़े जैसा बहुत कम होता है, एकदम मलमल एकदम बिल्कुल, ठीक है, एकदम पतला सा हल्का होता है। तो ये आपका मलमल टाइप को कुछ भी हो सकता है, हैंकी या कपड़ा वगैरह कुछ भी। अगला दिया है लूप। लूप का मतलब क्या दिया गया है, फंदा। क्या दिया गया है, फंदा दिया गया है, ठीक। तो लूप मतलब फंदा क्या होता है, फंदा बेसिकली ये होता है कि जैसे हमारी शर्ट होते हैं, शर्ट में बटन होती है, इसमें हम लोग बटन फंसाते हैं, तो वो भी फंदा ही है। और फंदा ये भी होता है कि आपका फंदा इसमें जैसे एक फंदा कपड़े का भी आता है, कपड़े का फंदा आता है जो कि गोल गोल ही होता है, मैं, मैं बेसिकली उसमें फंदा यानी कि कुछ ना कुछ फंसाने के लिए उसमें होता है, ठीक है, बिल्कुल। जैसे आप देखे होंगे कुछ कुछ शर्ट में ऐसे धागा भी लगा होता है जिसमें हम धागे की मदद से बटन फंसाते हैं, या फिर कोट वगैरह में लगा होता है ऐसा, बड़ी बड़ी बटनें होती है तो उनको धागा नुमा बना देते हैं या फिर फंदा बना देते हैं। फंदा वही होता है बेसिकली जिसमें बटन लगा देते हैं, यानी कि छेदा जो होता है, ठीक है, बिल्कुल कपड़े की भाषा में। बाकी लूप तो आपका बहुत सारे होते हैं, लूप यानी कि कपड़े का भी एक गोल गोल बनाया जाता है, ठीक है, उसको हम लूप कहते हैं। लैपेट यानी क्या हो गया, L A P double P E T, L A double P E T, lappet मतलब होता है चिकन। चिकन यहाँ पे लिखा है, मीनिंग्स इसका यही मिल रहा, बट यहाँ पे आ, चिकन का मतलब चिकना एक कपड़ा होता है, चिकना कपड़ा, ठीक है, हाँ ये भी चिकना कपड़ा बहुत ही सॉफ्ट होता है, चिकना कपड़ा से इसको भी लिया गया है, ठीक है। लैपेट, लैपेट यानी चिकना कपड़ा होता है, ये गर्ल्स बॉयज सबके लिए आता है, क्लियर है, यस। अगला हम बात करेंगे टेन नंबर की, तो ये क्या होता है, लॉन्ग स्कर्ट, क्या होता है लॉन्ग स्कर्ट। अब देखिए स्कर्ट को ही लॉन्ग अगर थोड़ा सा और बड़ा कर दो तो लॉन्ग स्कर्ट हो जाता है। स्कर्ट आपको हमने बताया था कि ये घुटने तक ही पहना जाता है, जो कि है ना टॉप स्कर्ट होता है, टॉप ऊपर पहना जाता है, स्कर्ट आपका नीचे, यानी कि आपका ये स्कर्ट को ऑल लॉन्ग कर दो, यानी कि आपका नीचे तक, घुटने के नीचे तक कर दो तो आपका क्या हो जाएगा, लॉन्ग स्कर्ट हो जाएगा। बहुत अच्छे घंघरे टाइप के आते हैं ये यहाँ पर, तो इसको हम लहंगा कह देते हैं। क्या कहते हैं, है स्कर्ट ही, बस लॉन्ग स्कर्ट है, इसमें कलर और अच्छी डिजाइनिंग और सारी चीज़ें कर दी गई हैं, कलर वगैरह बहुत अच्छा मिक्सअप कर दिया गया है। तो इसमें तो क्या हो गया है ये बताइए भाई, इसमें ये आपका हो गया है लहंगा तैयार हो गया है, सही है ना, बिल्कुल। अब बताइए जब लहंगा तैयार हो गया यहाँ पे तो ये लॉन्ग स्कर्ट कहलाया। आई होप कि आपको ये दस की दस, देखिए पहला हमने क्या पढ़ा इसको रिवाइज कर लेते हैं। जर्सी, जर्सी यानी कि जर्सी आपका हो गया जो कि एक टी शर्ट जैसा ही होता है, बनियान जैसा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है। क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा हल्का होता है। अगला हमारा है जैकोनेट, क्या है, जैकोनेट। अब देखिए जैकोनेट क्या होता है, नैनसुख यानी कि जो चश्मे के अंदर एक कपड़ा लगाया जाता है बेसिकली वो होता है आपका, ठीक है। जम्पर यानी ऊन से बनी आस्तीन वाली पोशाक जिसे ऊपरी भाग पर, हम जिसे कपड़े के ऊपर से ऐसे कंधे पर पहना जा सकता है आसानी से, वो होता है। निक्कर यानी कि आपका एक अंडरवियर की साइज का एक कपड़ा यानी कि आपका एक पैंट होता है जिसका पहना जाता है। लेस यानी कि आपका लेस या फीते होता है, ठीक है, जूते का हो लेस हो या फिर आपका साया वगैरह में फीता भी लगाया जाता है, वो चीज़ें हो जाती हैं, ठीक है। लाइनिंग मतलब होता है अस्तर होता है, हमने बताया आपको अस्तर यानी कि कपड़ों के भीतरी साइड इसको सिला जाता है। लिलिन यानी मलमल का कोई भी कपड़ा हो सकता है, हैंकी वगैरह भी हो सकती है। लूप यानी फंदा होता है कि कपड़े का गोला गोला आकार का एक कपड़ा होता है जिसमें हम कुछ ना कुछ फंसा कर लगाते हैं। लैपेट यानी कि चिकन, चिकन यानी चिकना कपड़ा होता है। लॉन्ग स्कर्ट मतलब होता है आपका लहंगा। आया समझ में? तो ये आपकी सभी मीनिंग्स हो गई।
आई होप कि आपको पसंद आई होंगी। क्लियर है? यस, आई होप कि आप लोगों की ये मीनिंग्स पसंद आई होगी, और पसंद आई तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर, शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और एक प्यारा सा comment करके बता सकते हैं कि आपको मज़ा आया, आपने एंजॉय किया और इसको आपने कनेक्ट कर पाया अपने आप से, और इसमें आपने इसकी स्पेलिंग को, प्रोनाउंस और इसके मीन्स को आप याद कर पाएँ। अब इसको नोट भी कर लीजिएगा बिल्कुल। और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए और लिखते रहिए और अच्छे से सुरक्षित रहिए। तब तक सब सभी के लिए जय हिंद।